हेलो दोस्तों, आज हम एक नए वीडियो के साथ आए हैं जिसमें हम सीखेंगे कि badminton को सही ढंग से कैसे होल्ड करते हैं। तो सबसे पहले आप badminton को वर्टिकल कर लीजिए, उसके बाद अपने हाथ के पैरेलल कर लीजिए, फिर धीरे धीरे अपने हाथ को पीछे की तरफ खिसकाएंगे, फिर जैसे हैंड शेक करते हैं वैसे badminton के हैंडल को हैंड शेक करना है। तर्जनी और अंगूठे के बीच बी शेप बनना चाहिए। तो इस तरीके से आप सही ढंग से पकड़ सकते हैं। आप देख लीजिए चारों तरफ से कि कैसे हमने पकड़ा हुआ है, मतलब इससे हर शॉट आप रोक सकते हैं। यही इसका सबसे अच्छा तरीका है। इससे आप कहीं से भी मार सकते हैं। आपके लेफ्ट आ रहा है, राइट आ रहा है, अप आ रहा है, डाउन आ रहा है, कहीं से भी मार सकते हैं। कहीं से भी मतलब कोर्ट के बाहर से नहीं मारना है। बिगनर्स अक्सर गलती करते हैं, सीधा पकड़ लेते हैं, तो फिर हैंडल आपके हाथ ही में लग जाती है, तो फिर नेट के पार जाएगा ही नहीं शटल। अगर गई भी तो उधर से स्मैश आ जाएगा। यहाँ पर badminton वर्टिकल हो जाएगा, तो वर्टिकल में क्या होगा, शटल मेटल में ही लग जाएगा, तो फिर नहीं जाएगा। तो ये गलत तरीका हो गया, ऐसे आपको नहीं पकड़ना है। इससे जो है नीचे की शॉट भी नहीं जाएगी, तो ऐसा नहीं करना है। तो आपको कैसे करना है, badminton को शेक हैंड करना है।